घर और kitchen ke kam ko aasan karne के लिए कुछ ऐसे मैं यहाँ पर छोटे छोटे टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जो आपके काम को बहुत मदद करेगी और आपके समय की बचत होगी, आपके जो सामान है उसकी बचत होगी और बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी टिप्स लेकर आई हूँ। तो वीडियो को बने रहे दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो दोस्तों सबसे पहले मैं जब भी हम राशन लेकर आते हैं तो देखिए हम लेकर आते हैं दलिया लेकर आते हैं, तो ये ना दलिया यदि इसको हम प्रॉपर तरीके से अगर यदि ना रखें ना तो इसमें ना छोटे छोटे कीड़े या इल्ली ऐसी कुछ हो जाती है। और देखिए मैं यहाँ पर लेकर आई हूँ दलिया और काफ़ी सारे इकट्ठा लेकर आई हूँ ताकि जो है ये इसको मैं स्टोर कर रही हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि इसे मैं कैसे स्टोर करती हूँ ताकि जो दलिया है मेरा यहाँ पर चार से छः महीने तक भी जो दलिया मेरा ख़राब नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पर देखिए रखा है दलिया, जिसे अब थूली भी कहते हैं कुछ लोग। और इसे मैं क्या करूँगी, यहाँ पर लो टू मीडियम फ्लेम पर है ना विदाउट किसी घी ऑयल के मैं इसको ऐसे ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। उससे क्या होगा ना, इसकी लाइफ बढ़ेगी और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा दोस्तों। और मैं भी इसे इकट्ठा लेकर आती हूँ, इकट्ठा इसको मैं यहाँ पर सेक कर रख लेती हूँ। और दोस्तों अभी बारिश का मौसम आने वाला है और ऐसी चीज़ें ना घर में ना बहुत जल्दी जो है ख़राब हो जाती है। तो आप भी जब भी लेकर आए दलिया तो उसको सेक कर आप रख रख ले। इसी तरह दोस्तों ये मूंगफली के दाने, सिंग दाना, इसे भी यदि हम अच्छे से ना रखें ना तो ये भी ना बहुत जल्दी देखिए ख़राब हो जाते हैं। और हम कितना सामान रखेंगे फ्रिज के अंदर, फ्रिज में हम काफ़ी सामान रखते हैं। तो मैं भी इसे ना मूंगफली के दानों को भी दोस्तों आप सेक कर रखेंगे ना तो ये भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अगली टिप है दोस्तों मेरी यहाँ पर पुदीना को देखिए इस तरह से यदि हम पुदीना को रखेंगे ना गीले कपड़े में तो तीन से चार दिन तक भी देखिए देखिए पुदीना कितना फ्रेश रखा है। बिल्कुल इसको मुझे तीन दिन हो गए इसको लाए हुए और ये अभी तक इतना फ्रेश बना हुआ है। जस्ट because क्योंकि मैंने इसको ना गीले कपड़े में बांध कर रखा था फ्रिज के अंदर। और इसको तोड़ने का तरीका भी शेयर कर रही हूँ। तो ऊपर की पत्ती को ऐसे खींचेंगे उल्टा तरफ तो ये पूरी पत्ती आपके हाथों में आ जाएगी। तो ये भी दोस्तों बहुत ही आसान तरीका है इसको फटाफट से तोड़ने का। और मैंने इसको स्टोर कर लिया है, इसको सुखा लें, इसका पाउडर तैयार कर लें और इसे यूज़ करें। और अगली टिप है दोस्तों यहाँ पर देखिए लीची जो है अभी बहुत आ रही बाज़ार में, लीची का हो रहा समय। और लीची दोस्तों बहुत सारे प्रोटीन होते हैं इसके अंदर, इसे ज़रूर से हमें खाना चाहिए। तो मैं यहाँ पर इसका बना रही हूँ, आपके साथ जूस शेयर कर रही हूँ कि इसको जूस पी सके इसका। तो यहाँ पर मैंने लीची को कट कर लिया और ये इतनी अच्छी थी ना कि मतलब रस भरी। तो मैंने यहाँ पर लीची का जो है बीज निकाल लिया है और इसको मैं क्या कर रही हूँ, एक ब्लेंडिंग जार में इसको डाल रही हूँ मैं। साथ ही मैं यहाँ पर डालूँगी स्वाद के अनुसार तीन से चार चम्मच आप चीनी इसमें डाल दें। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर आधा कप के करीब मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है। इसको हम क्या करेंगे, अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसको ब्लेंड कर लिया है और अच्छे से एकदम महीन हो गई है। अब किसी भी स्ट्रेनर में इसको आप क्या करें, इसको निकाल दें, इसको छान लें। और इतना ही एक गिलास पानी मैंने और डाल दिया क्योंकि ये अभी बहुत गाढ़ी थी।
और इसको अब छान लेंगे और चम्मच के साथ इसको ना निकाल लेंगे। जितना भी पल्प वल्प होगा ना जो वो रह जाएगा और छन जाएगा। अगर आप चाहो तो इसको ऐसे पी सकते हैं, पर बच्चे लोग थोड़े परेशानी करते हैं, इसलिए मैंने इसको छान लिया है। और इसमें मैंने डाला है एक जो है लेमन जूस। और मैंने यहाँ पर डाला है स्वाद के अनुसार काला नमक। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों। और ये ना बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। अभी इतनी तेज़ गर्मी लग रही है ना कि ऐसा ठंडा ठंडा ड्रिंक यदि पीने को मिल जाए तो क्या ही कह रहे। तो मैं यहाँ पर डाला बहुत सारा बर्फ़ और इसको मैं यहाँ पर सर्व कर रही हूँ। और ये बहुत ज़्यादा यम्मी था, बहुत रिफ़्रेशिंग था और बहुत ही अच्छा था दोस्तों। और यदि आपको आज का मेरा वीडियो और मेरी जो छोटी छोटी टिप्स आपको यदि अच्छी लग रही हो तो एक लाइक करना दोस्तों, शेयर करना, फॉलो करना। तो दोस्तों ये टिप्स शेयर कर रही हूँ। देखिए इस तरह से मैं बना रही हूँ बूंदी। और जब भी आपके मतलब कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे पास कोई झारा नहीं है, कुछ नहीं है और इमरजेंसी हम जल्दी जल्दी हमें कुछ खाना बनाना है और कुछ हमें मिल नहीं रहा है, तो मैं यहाँ पर फटाफट से क्या किया कि मैंने फिंगर की हेल्प से जो है बूंदी बना रही हूँ। बट एक बात का ध्यान रखना कि थोड़ा सा हाथ ऊपर रखना पड़ना क्या हुआ, कई बार थोड़ा सा तेल लगने का भी डर रहता है, तो थोड़ा संभल कर काम कीजिएगा, बट ये हो जाता है ईजिली। और देख कैसी गोल गोल जो है मेरी यहाँ पर बूंदी बन गई है, वो भी मैंने अपने हाथों से बनाई है और ये बहुत बहुत अच्छी थी बूंदी। और अच्छी लगी हो तो एक लाइक करना दोस्तों। और अब मैं आपके साथ शेयर करूँ अगली टिप। दोस्तों देखिए गर्मी का मौसम है और हर किसी को छोटी मोटी भूख लगती है और मैं यहाँ पर बना रही हूँ पापड़ी। और देखिए दोस्तों आप इस तरह से ना फटाफट से एक बार में 20 से 25 जो है पापड़ी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसको प्लेटफॉर्म पर अच्छे से बेल लिया है और इसे मैं यहाँ पर फोक से कट कर लिया और एक बार में देखिए मैंने कितनी सारी पापड़ी बनकर तैयार हो गई है। और बच्चों को ना हर दिन कुछ ना कुछ चिप्स, कुरकुरे ये बाहर की चीज़ें मांगते हैं, तो घर में ऐसा छोटा मोटा नाश्ता ज़रूर से होना चाहिए जो उनको हम फटाफट से सर्व कर सके। और देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है हमारे यहाँ पर पापड़ी। और दोस्तों इसकी जो रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है तो एक बार आप ज़रूर देखिएगा और मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी, शेयर कीजिएगा। और ये ना बहुत ज़्यादा जो है खस्ता थी, बहुत ही क्रिस्पी थी, बहुत ही बढ़िया थी पापड़ी ये वाली। और अगली टिप है दोस्तों मेरी यहाँ पर जब भी हम देखें नाश्ता बनाते हैं ना, कभी सूजी का और दही डालकर डोसा या उत्तपम बनाते हैं तो प्रॉपर तरीके से बन नहीं पाता। कई बार ऐसा होता है कि सूजी हमारी बहुत ज़्यादा मोटी हो जाती है तो फिर वो अच्छे से फ्लिप नहीं हो पाता है। मैंने यहाँ पर सूजी दही ले लिया है और इसको मैं पानी डालकर ना क्या करें आप इसे मिक्सर जार में अच्छे से ब्लेंड कर ले। उससे क्या होगा ना दोस्तों, जब भी हम बनाएंगे ना कुछ भी इसका नाश्ता, जैसे डोसा बना रहे हैं या उत्तपम या कुछ भी हम डालते हैं वेजिटेबल डालकर, तो ये बहुत अच्छे से जो है फ्लिप हो जाता है और बिना परेशानी के आपके ना फटाफट से जो आपके आप बनाएंगे नाश्ता वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर डाल दी वेजिटेबल डाल दी, इसमें कुछ मसाले इसमें मैंने डाल दिए अपने बच्चों के पसंद के अनुसार। और इसमें मैंने डाला था इनो भी ताकि अच्छे से ये फूला फूला बने, बहुत टेस्टी बने। और इसके रेसिपी दोस्तों ज़रूर से देखिएगा, वो भी है डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी। और मैं इसको बना रही हूँ यहाँ पर नॉन स्टिक तवे पर और ये देखना दोस्तों ये बहुत ही अच्छा बनेगा, बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। और फटाफट से देखिए फ्लिप भी हो जाएगा और बहुत ही अच्छा लगता है, बच्चों को भी अच्छा लगता है। आप चाहे बच्चों के लंच बॉक्स में बनाएं या फिर नाश्ते में दें उन्हें, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी नाश्ता है सूजी का।
और यदि दोस्तों आज की मेरी आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक लाइक ज़रूर क्या करना दोस्तों, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और दोस्तों यह टिप देखिए कि जब भी क्या होता है ना, कई बार कुकर की रबड़ है ना यूज़ करते करते या साइड से कभी कभी कुकर ना कि उसकी ना हवा जो है बाहर निकलने लगती है और हमारा जो काम होता है फिर वो देर से होता है। और, और कुकर का इस्तेमाल तो, तो दोस्तों हम हर दिन यूज़ करते हैं और इसमें हमें इमरजेंसी होती है, कुछ बनाना है और हमारे पास टाइम नहीं कि इसको हम बाहर लेकर जाएं, इसकी रबड़ लेकर आएँ, तो आप इस तरह से क्या करें, गेहूं के आटे को ऐसा लगा लें। आपको जहाँ भी लग रहा है कि यहाँ पर गैस पास मतलब बाहर जा रही है तो आप वहाँ पर ऐसा लगा लें यहाँ पर आटा, तो उससे क्या होगा ना कि फटाफट से काम हो जाएगा आपका। और ये काम ना दोस्तों इमरजेंसी में ही करना है, ऐसे रोज़ रोज़ नहीं करना है, इमरजेंसी में ही आप इस तरह का आप कर सकते हैं। और अगली टिप दोस्तों मैंने यहाँ पर मेहंदी को लेकर देखिए, जब भी हम बनाते हैं ना मेहंदी घोलते हैं ना, तो आप उसे ना लोहे की कढ़ाई में घोलिएगा, उससे क्या होगा कलर बहुत अच्छा आएगा बालों में। और सबसे अच्छी बात है जो आप लगाओगे ना मतलब मेहंदी, तो ये जो कलर है वो जल्दी से उतरेगा भी नहीं।